नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Meditonic Sagar पे। तो दोस्तों आज की इस video में हम टॉप 10 Antibiotics के बारे में जो है डिस्कशन करेंगे। कौन सी है वो टॉप 10 Antibiotics जो कि ज़्यादातर जो है हर medical store पे अवेलेबल रहती है और डॉक्टर उन्हें प्रिस्क्राइब करते हैं और ज़्यादा करके यूज़ की जाती है। तो आज की इस video में वही डिस्कस करेंगे। उससे पहले चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए कि हम सबसे पहले यह जान लेते हैं कि Antibiotics दिए किस लिए जाते हैं। तो Antibiotics जो है बैक्टीरिया के वजह से जो भी इन्फेक्शन ऑकर होता है उसके ट्रीटमेंट के लिए जो है दी जाती है। तो दोस्तों Antibiotics जो रहते हैं वह acne के ट्रीटमेंट के लिए जो है ज़्यादातर की यूज़ की जाती है। Then bronchitis के ट्रीटमेंट के लिए जो ब्रोंकाई रहता है, आपको अगर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट disorder रहता है या फिर सांस लेने में आपको तकलीफ होती है तो उसके बैक्टीरियल ट्रीटमेंट के लिए जो है एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब की जाती है। Then उसके बाद अगर आपको आँखों में जो है conjunctivitis हो जाता है, पिंक आई जो आपकी आँखें रहती है वह अगर पिंक हो जाती है तो उसके ट्रीटमेंट के लिए भी जो है Antibiotics प्रेफर की जाती है। Then आपको अगर ईयर का इन्फेक्शन होता है, कानों का अगर इन्फेक्शन होता है या फिर बैक्टीरियल ग्रोथ वहाँ पर ऑकर होती है तो उसके लिए भी Antibiotics जो है वो प्रेफर की जाती है। Then sexually transmitted disease STD जो डिसीज़ रहते हैं वह अगर होते हैं तो उसके लिए भी Antibiotics जो है ज़्यादातर के प्रिस्क्राइब की जाती है। Then उसके बाद आपके अगर स्किन पे या फिर आपका जो भी टिश्यू रहते हैं उस पर अगर इन्फेक्शन ऑकर होता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, उसके लिए भी जो है Antibiotics यूज़ किए जाते हैं। Then उसके बाद अगर आपको जो है गले में खराश है या फिर आपको जो रेस्पिरेटरी ट्रैक रहता है उसमें जो फैरिंग्स रहता है वह अगर उसमें बैक्टीरियल ग्रोथ हुई तो उसके लिए भी जो है Antibiotics प्रिस्क्राइब की जाती है। उसके बाद ट्रैवलर्स डायरिया में एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब की जाती है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में और urinary tract infection में जो है Antibiotics प्रिस्क्राइब की जाती है। अब हमने बात कर लिया यूजेस किसके लिए प्रिस्क्राइब की जाती है और क्या यूजेस है। अब हम देख लेते हैं कि कौन सी है वो टॉप 10 Antibiotics जो कि हमें ज़्यादा करके दी जाती है, डॉक्टर द्वारा रिकमेंड की जाती है। तो सबसे पहला नाम है amoxicillin. Amoxicillin most of the cases में जो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए दी जाती है। amoxicillin का कॉम्बिनेशन भी आता है जो कि नंबर 2 पे है, amoxicillin एंड क्लैवुलनेट। जो है आपको देखा होगा आपने कि बहुत ही बार जो है amoxicillin एंड क्लैवुलनेट का जो है कॉम्बिनेशन दिया जाता है। उसके बाद doxycycline आपको दिए जाता है। Then उसके बाद सेफेलोस्पोरिन, उसके बाद ciprofloxacin, then clindamycin, then metronidazole. उसके बाद टॉप इंटरेस्टिंग Antibiotics जो कि है azithromycin. हर किसी भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए या फिर कई बार अब आप वैसे ही जो है हॉस्पिटल में जाते हैं तो आपको अगर थोड़ा सा ही बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ तो आपको जो है azithromycin जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो azithromycin most of the cases में बहुत ही ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती है। उसके बाद सल्फामिथोक्साजोल एंड ट्राइमेथोप्रिम, उसके बाद amoxicillin एंड क्लैवुलोनेट तो मैंने आपको बता ही दिया, और लास्ट है लियोफ्लोक्सासिन।
तो यह थे टॉप 10 Antibiotics जो कि ज़्यादा करके प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। पहला है amoxicillin, दूसरा है doxycycline, then cephalosporin, then ciprofloxacin, then clindamycin, then metronidazole, then azithromycin, then sulfamethoxazole and trimethoprim, then amoxicillin and clavulanate and then levofloxacin. तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए और इसके यूजेस पे जो है वो ज़्यादा करके ध्यान दीजिए। और डॉक्टर आपको कौन सी मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं ज़्यादा, ये कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। Thank you very much for watching the video till end. Don't forget to like the video and share with your friends. Thank you very much.